आज के क्रॉस फायर में हमारे सवालों का जवाब देंगे बीजेपी के राष्ट्रीय मंत्री रामेश्वर चौरसिया जी। रामेश्वर जी, साधना न्यूज पर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एक महीने पहले कह सकते हैं कि बीजेपी की बहुत हवा बनी हुई थी, चारों तरफ मोदी लहर की चर्चा हो रही थी, लेकिन अचानक अरविंद केजरीवाल ने, आम आदमी पार्टी ने ऐसा कह, ऐसा लग रहा है कि एक तरीके से बीजेपी के गुब्बारे की हवा निकालने की वो तैयारी कर चुके हैं।
आप जो बात कर रहे हैं इससे मैं इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि जो राष्ट्रीय पटल पे चार प्रदेशों के चुनाव हुए, तीन में हमारी पूर्ण बहुमत मिली, कांग्रेस का एक तरह से रीजनल पार्टी की तरह सिमट गई। और हमारा पहले से आरोप था कि कांग्रेस मोदी जी का जो रथ चला है गुजरात से, मैं तो उसको बोलता हूं कि जो अश्वमेघ, हाँ, रथ का घोड़ा गुजरात से चला है, तो कांग्रेस को डर है कि पूरे गुजरात में जिस तरह सफाया हुआ, वो चलते चलते वो रथ दिल्ली तक पहुंच गया, तो कांग्रेस का दिल्ली से सफाया होगा। और ये बात भी सही है। देखिए, एक मैसेज साफ है इस देश में कि जनता कांग्रेस के खिलाफ है। Message is very clear. महंगाई, भ्रष्टाचार को लेकर मैंने कहते हैं ना, हमारे यहाँ कहते हैं गांव में कि पानी सर के ऊपर से गुजर जाना, ये जनता महसूस कर रही है। तो कांग्रेस को ये बात मालूम थी कि दिल्ली से उनका सफाया होना है, तो कांग्रेस ने आज देखिए, मैं नहीं कर रहा हूं, इसकी पुष्टि होने लगी है। मैंने भी बोला था कि जिस अनिल कुमार को इन्होंने प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनाया है दिल्ली प्रदेश में, उनकी पत्नी और संदीप दीक्षित की पत्नी, ये एक्सेल कंप्यूटर एक कंपनी है, पूरा कॉन्ट्रैक्ट उनके पास है दिल्ली सरकार का। तो ये मिला जुला खेल था। कांग्रेस को अब ये लग रहा है कि तीन कांग्रेस को तिनके का सहारा था, इस पार्टी को खड़ी की, इसमें दो मत नहीं। अब ये बात भी सही थी, एक आंदोलन से निकली हुई पार्टी आ जाए एक ही बार पावर में तो नेचुरल है कि थोड़ा दिखाना शुरू करेंगे। लेकिन उनसे एक्सपेक्टेशन थी, जिस तरह के नारों के साथ वो आए थे, नारों से देश तो चलता नहीं। लेकिन हमने देखा, और मैं आपको सच्चाई बता दूं कि जो काम करने चाहिए उसमें जन काम अगर घोषणा करते हैं तो आप में इतनी गट्स होनी चाहिए कि जनता का काम स्वतः अधिकारी करने लगे, जनता को आपके पास मिलने जाने या कंप्लेन की जरूरत नहीं पड़े। एक आपको उदाहरण देता हूं। आप कह रहे हैं कि मैंने बिजली के दाम घटा दिए, पानी के दाम घटा दिए। इस देश में पानी का बिल ही नहीं लगता, हमने कभी पानी का बिल पटना में नहीं दिया, अब कलकत्ता चले जाइए नहीं लगता। पानी पूछता कौन है, पहली बात। ये तो यहां कांग्रेस का पाप था जिसको ये ढो रहे हैं, धो नहीं रहे, ढो रहे हैं। दूसरा, बिजली, गुजरात में एक उदाहरण आपको देता हूं। बारह साल पहले नरेंद्र मोदी की सरकार आई, बिजली बोर्ड पच्चीस सौ करोड़ के घाटे में था। बिजली बोर्ड में ऐसे लीकेज होते हैं सप्लाई में, उस सारे लीकेज को उन्होंने बंद कर दिया, या बारह साल से बिजली का दाम नहीं भी बढ़ाया, नहीं, बारह साल से नहीं बढ़ा। इसके बाद भी बिजली बोर्ड हज़ार करोड़ के प्रॉफिट में है। तो ये होता है मैनेजमेंट। इनको चाहिए था कि जो जनता परेशान है मीटर शिफ्ट कराने के लिए, मीटर लगवाने में घूस देना पड़ता है, जो कंपनियाँ लूट रही है, हमारा यही आरोप नहीं था, उन उस उसको रोक करके और बिजली का दाम कम करें। एक साल में बिजली का दाम दुगना यहाँ हुआ था, जिसके खिलाफ हम लड़ाई लड़ते रहे। पानी की व्यवस्था मुफ़्त करें ये, लेकिन आप सब्सिडी से कर रहे हो तो फ़ायदा क्या हुआ? मतलब सारे, आपको एक बात और सच्चाई बता देता हूँ, आप पता कर लेना, पूरे विभागों में ये इंस्ट्रक्शन चला गया है मुख्यमंत्री के द्वारा, कोई काम नहीं करना है, बिजली पानी पर कॉन्सेंट्रेट करना है। अरे साहब, सारे डेवलपमेंट का काम छोड़ के आप बिजली पानी देख करते रहोगे, वो भी कोई प्रैक्टिकल नहीं है। एक लॉन्ग टर्म लॉन्ग सॉल्यूशन होना चाहिए। अब बिजली के मैं आपको बता दूँ, मैं आया था यहाँ 88 87 में, मेरे एक दोस्त ने बसंत कुंज में एक मकान लिया, यहाँ उसका बिजली का मीटर लगवाने के लिए, मैं तो राजनीतिक एक्टिविस्ट था, जेएनयू में था, एबीवीपी में, वो पैसे मांगते थे अठारह हजार बीस हजार। मैंने अपने दोस्त को कहा कि मैं तो पैसे नहीं दे सकता, ये पैसे मांग रहा है। वो आया, धीरे से गया, मीटर भी लगवा लिया, पैसे भी दे दिए, उसने मुझे बताया भी। तो ये सब जो करप्शन है, जनता जिससे परेशान है, आप सीधे इंस्ट्रक्शन कर दो, भाई जो भी बिजली के लिए अप्लाई करेगा, मीटर के लिए करेगा, दौड़ने की जरूरत नहीं है। जैसे गुजरात में मीटर शिफ्टिंग के लिए अप्लाई करे तो 24 घंटे में हो जाता है। किसी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करें, हमने भी बिहार में कोशिश की है, करें कि 15 दिन में सर्टिफिकेट आपके यहाँ पहुँच जाएगा, राशन कार्ड पहुँच जाएगा। तो इसमें लोगों को क्यों दौड़ना पड़ेगा? आप ऑफिसर्स को इंस्ट्रक्शन दे दो।
आप बात बात में गुजरात को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत ही आइडियल स्टेट है, वहाँ जो कंसेप्ट्स लागू हुए हैं बड़े सफल हुए हैं, वहाँ तो आपकी सरकार काफी सालों से है। ये प्रचार आपने देश भर में ऐसा क्यों नहीं किया? दूसरे राज्यों में भी आपकी सरकारें हैं, तब क्यों नहीं किया? आखिर दिल्ली की जनता ने बीजेपी को क्यों सरकार बनाने का मौका नहीं दिया? का, कोई खामियाँ तो होंगी।
हम भी समझ नहीं पाए इस बात को, ये सच्चाई थी। और दिल्ली की जनता को एक लगा कि जो कह रहे मुफ्त बिजली मुफ्त पानी देंगे, जो संभव नहीं है, 50% हमने 30% की घोषणा की थी, उसके कारण बताए थे कि कैसे कम करेंगे। आप जो बोल रहे हैं बात सही है, हमारी स्टेट गवर्नमेंट सारे मॉडल्स को अप्लाई कर रही है जहां जो है, इसीलिए विकास दर भी बढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि गुजरात के मॉडल को हम मध्य प्रदेश में नहीं लागू कर रहे हैं, मॉडल ही लागू नहीं कर रहे, और इनोवेटिव, हर जगह का विकास का अलग अलग कॉन्सेप्ट होता है, ये कर रहे हैं। दिल्ली में आपको बताऊं वही था, कुछ हमारी कमी रही। छह महीने तक जो हमारे पार्टी में उधेड़ बुन चला ना, उसका भी उनको फायदा मिला, उनका हमको हमें उनको मिला, ये एक्सेप्ट मैं करता हूं। और आगे से ऐसी गलती नहीं हो, पार्टी इस पर भी ध्यान रख रही है, बात सही है। हमें ये अंदाज भी नहीं हुआ क्योंकि वही आंदोलन तो हम भी कर रहे थे, लेकिन आपको मालूम है कि कभी-कभी नया-नया होता है, जैसे जयप्रकाश आंदोलन में देखा आपने, प्रफुल्ल महंता को देखा आपने, देखा साउथ में एन टी रामाराव को आ जाते हैं। लेकिन टिकाऊ तभी होता है जब लॉन्ग टर्म पॉलिसी बना करके करके आपको दिखाएंगे।
लेकिन जिस तरीके से युवाओं के बीच बिल्कुल क्रेज बनता जा रहा है आम आदमी पार्टी का, आपको नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी में युवा नेताओं की आज भी कमी है?
भारतीय जनता पार्टी की अभी माननीय राजनाथ जी ने जो टीम बनाई है उसमें तो हमें लगता है कि 60-70% युवाओं की ही टीम है।
ये बात मैंने कहा ना, नया नया आने पर जब नई नई शादी होती है ना तो दुल्हन को मुँह दिखाई भी बहुत मिलता है, आपको पता होना चाहिए। ये तो नया नया में थोड़ा दिन चलता है। और आप देखिए, हम तो कुछ बोल भी नहीं रहे हमने तो इतना ही बोला था कि आपको मौका मिला, आप काम करके दिखाइए, नारे हो गए। आप रोज पिछले दस दिनों से दस घोषणाएँ आप करते हैं, घोषणा से नहीं चलता, आप करके दिखाइए।
आप कह रहे हैं कि आप कुछ भी नहीं कहेंगे, लेकिन आपने तो आकलन कर दिया कि उनसे कुछ बहुत अधिक उम्मीद नहीं की जा सकती, वो असफल हैं, ऐसा
हाँ मैंने पहले बोला था कि आप करो, लेकिन वो कर ही नहीं पा रहे ना। मैंने वही बोला कि हम नहीं कह रहे थे, उसने उन्होंने कहा वही मैं नहीं नहीं संदेश नहीं दे पा रहे हैं, वही तो मैं बोला।
बने हुए ही कितने दिन हुए, वो संदेश दे पा रहे हैं ये भी।
देखिए आज उनका विरोध क्यों होने लगा, पब्लिक क्यों ना खुश होने लगी, क्योंकि भैया आप कोई, मैंने आप बोला ना, मैं तो सलाह भी दे रहा हूं, आप ऐसी व्यवस्था बना दो ना, आप ऑनलाइन कंप्लेन करने, इसका कोई मतलब होता ही तो हर प्रदेशों में है साहब, लिख करके दे दिया, उसका सॉल्यूशन चाहिए, कंप्लेन नहीं चाहिए लोगों का। आपको दिखते पता है, जैसे एक उदाहरण दे रहा हूं, अब लोगों के मन में भ्रम तो बैठ ही गया कि भाई आप कांग्रेस से मिले जुले हो, उन्हीं के विधायक आरोप भी लगा रहे हैं और नए नहीं लगा रहे हैं। सच बात यह है कि आप फाइल लेकर के घूमते थे कि शीला दीक्षित के खिलाफ पूरा प्रूफ हमारे पास है, तो आप क्यों नहीं उसके खिलाफ जांच करो? आप 18 पॉइंट में भी लिखे थे हम भ्रष्टाचार की जांच करेंगे, आप तो नहीं करा पा रहे। आपने तीन महीने का समय मांगा, आपको मालूम है कि आचार संहिता लग जाएगा तीन महीने बाद, आप पूरे देश में इसी को लेकर के आप सोचते हो हम चले जाएं तो होने वाला नहीं है, क्योंकि ऐसी रीजनल पार्टियां बहुत है। ये घोषणा कर दिए अपने को बड़ा दिखाने के लिए कि हमारी लड़ाई कांग्रेस ने बीजेपी से है, इसलिए
अगर ये मान ले रामेश्वर जी कि उन्होंने तीन महीने को ही केंद्र में रखकर अपनी सारी योजनाएं बनाई, तो आप भी तो राजनीति में थे, आपको भी, भी जनता ने सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में दिल्ली में चुना था, ये मौका आखिर भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें दिया क्यों?
अच्छा, अच्छा सवाल आपने किया। आपको याद होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी जी को कितने दिनों तक इंतजार करना पड़ा जब तक ममता, जब तक जयललिता जी ने लेटर नहीं दिया उनको। एक प्रेसिडेंट इस देश में बन गया, अटल जी को जो पहली बार बुलाया गया था उसके बाद से कि अब राष्ट्रपति के पास जाइए, गवर्नर या लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जाइए, तो सीधे पूछते हैं कि संख्या बल कहाँ है। हमें जब बुलाया गया उसके पहले ही कांग्रेस आठ विधायकों का समर्थन आपको दे चुकी थी, दूसरे कोई इंडिपेंडेंस भी नहीं थे, तो लेफ्टिनेंट गवर्नर का पूछना वाजिब था कि भैया आठ तो उन्होंने समर्थन आपको दे दिया, उनके 28 है तो आप कैसे बनाएंगे, आपकी मेजोरिटी कहाँ है? तो बोला मेजोरिटी नहीं है, सरकार तो हम बना लेते लेकिन वो बनाने नहीं देते। ये आपको बता रहा हूं,
तो ये बीजेपी की बहुत बड़ी सियासी चूक नहीं है?
चूक हमारे पास मेजोरिटी नहीं थी, इसको हम चूक कैसे माने, बनाने नहीं देते ना लेफ्टिनेंट को, आप बना नहीं सकते हो आज का।
नहीं बना नहीं सकते, ये तो सब कुछ सबको पता है कि कानूनन नहीं बना सकते थे, लेकिन सियासत में तो जोड़ तोड़ भी चलता है, आखिर उन्होंने भी किया।
हाँ, नहीं बना सकते, हाँ बिल्कुल। तो जोड़ तो देखो, अब कांग्रेस पार्टी तो हमें समर्थन नहीं दे सकती, ये तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, और कोई दूसरी पार्टी नहीं थी जो हमारे साथ आ सकती थी। जैसे अटल जी की सरकार बनी थी तो चौबीस पार्टियां थी, ये, ये संभव है, जोड़ तोड़ से बनती है, लेकिन यहाँ कोई चांस ही नहीं था। इंडिपेंडेंट एक था, वो हमें समर्थन कर रहा था, तब भी हम कितने बड़े थर्टी थ्री, यहाँ तो बॉर्डर लाइन पर था, इसीलिए संभव नहीं था। जैसे आपने देखा एक विधायक के चलते हम उत्तराखंड में नहीं बना पाए, एक हमारे मुख्यमंत्री नहीं होते तो वहां हमारी सरकार होती।
उसी तरह कुछ सीटों से हम हिमाचल में रह गए। छोटे प्रदेशों में एक एक सीटें का महत्व होता है। मैंने बोला ये एक हम थोड़ी सी और कोशिश किए होते संजीदगी से तो हम दिल्ली में आराम से बना सकते।
बहुत सारे लोग जो है नरेंद्र मोदी की पर्सनालिटी और अरविंद केजरीवाल की पर्सनालिटी को अब कंपेयर करने लगे हैं। लोग कहते हैं अरविंद केजरीवाल बहुत ही साधारण दिखते हैं, सीधे दिखते हैं, बहुत ही सरल भाषा में बात करते हैं और नरेंद्र मोदी की पर्सनालिटी में जनता को, बहुत सारे लोगों को एक एरोगेंस दिखता है।
जो सीधे साधे और आम आदमी की बात होती है, मैं एक सवाल पूछता हूं इस देश से, क्या आज आप कंपेयर कैसे कर सकते हो? आप इनकम टैक्स में 22 साल रहे और दिल्ली में रहे, कोई इनकम टैक्स का अधिकारी एक जगह नहीं रह सकता। आपने कभी भ्रष्टाचार के मुद्दे को नहीं उठाया। टीएन सेशन तो इलेक्शन कमीशन में रहते उठाया, उसने तो इलेक्शन कमीशन को ठीक किया, कितने भी आरोप लगे, आपने तो वहां अपने नीचे के अधिकारियों को ठीक नहीं किया साहब, पहली बात। इसीलिए आपकी विश्वसनीयता पर डाउट है। दूसरी, आप नरेंद्र मोदी से कैसे तुलना कर सकते हो? हमारे हमसे लोगों से कैसे कर, हम तो कार्यकर्ता हैं, नीचे से आए हैं, लोगों की समस्या को समझते हैं। वो भी एक मजदूर परिवार का चाय बेचने वाले घर से आता है, लेकिन उसके बाद पढ़ाई करता है, संगठन में लगता है। वो कोई अचानक नौकरी छोड़ के और आंदोलन से नहीं उपजा व्यक्ति है, वो रग रग में उनका समाया हुआ। इसीलिए जब गुजरात के सीएम बने तो हर प्रॉब्लम से वाकिफ थे, उनको समझने की जरूरत नहीं पड़ी, वो किए बिना कहे, कहीं उन्होंने प्रचार नहीं किया। उनका प्रचार किस रूप में हुआ? एक दंगे के रूप में हुआ। जो करते थे उसका तो कभी प्रचारित नहीं हुआ, एक घोषणा करते उनकी प्रचारित होता है। हम उस पर मीडिया का अपना स्वरूप है और उस समय मीडिया पावरफुल नहीं था, अब ज्यादा पावरफुल है, ये उनका विषय है, इसमें मुझे कमेंट्स नहीं करना है। लेकिन क्या ये देश में सिर्फ घोषणाएं को प्रचारित किया जाएगा? जो धरातल पर काम है उसको नहीं दिखाया जाएगा? क्या देश की तस्वीर यही दिखाई जाएगी कि एक आदमी बोल देता है कि पूरे पार्लियामेंट में चोर बैठे हैं, आप पूरी दुनिया में दिखाया जाएगा? क्या उसका मीडिया का काम नहीं है, उसका आकलन नहीं किया जाएगा?
आप नाराज हो रहे हैं मीडिया पर, मुझे ये बताएं।
नहीं, मीडिया पर नहीं नाराज हो रहे, आपका आकलन क्या देश में यही चीजें हो रही है? अब बताओ, ममता बनर्जी, अभी मैं कलकत्ता से आ रहा हूं साहब, मैं बोला भीड़ क्यों लगी है? तो ममता जी यहाँ रहती, बोले झुग्गी झोपड़ी में। आज भी वो महिला झुग्गी झोपड़ी में रह के, चलो बीजेपी को नहीं है चला रही, तो देश में ऐसे सादगी से लोग चला रहे हैं। लेकिन आप ऐसा ठीक है कि चोर अपने को कभी चोर कहता है? कभी ईमानदार आदमी अपने डंका पीटता मैं ईमानदार हूं, ये क्या कहते हैं? ईमानदारी के बाद मेरे पीस है क्या? भले ईमानदारी का प्रमाण तो दो ना, आप करो तो। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि जो करना है करे, लेकिन नरेंद्र मोदी से तुलना नहीं। एक जांचा परखा, आप जिस बात को आप कह रही हैं, देश उसको लाइक इसलिए लाइक करता है, एक तो उस व्यक्ति ने विकास किया और देश में संदेश हमने नहीं दिया, आपने नहीं दिया, कानों कान फैला है देश में। क्यों? इस देश के इस
नहीं, मीडिया ने मीडिया ने जब नरेंद्र मोदी की कैंपेनिंग को, उनके भाषणों को खूब दिखाया, आपने पसंद किया।
नहीं नहीं वो ठीक है, वो ठीक है, नहीं नहीं वो भाषण की बात नहीं कर, नहीं नहीं नहीं
अब आप कह रहे हैं कि मीडिया जो है केजरीवाल के पीछे है।
नहीं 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 आप करो करो तो मैं मैंने कभी कमेंट्स नहीं किया, उनका भी आप करो, मोदी जी का भी करो। मैं वो दूसरी चीज बोला, मोदी जी ने जो काम किया वो कैसे प्रचारित हुआ? आप तो अभी मोदी जी को कर रहे हो ना, धीरे धीरे इस देश के छह सौ छह लाख गांव है, हर गांव का एक न एक व्यक्ति गुजरात में काम करता है। क्यों?
वहाँ पिछले 12 साल से इंडस्ट्रियल ग्रोथ 15 परसेंट है, देश का ज़ीरो हो गया। इसका ये मतलब है, आज कोई भी आदमी मनरेगा में काम नहीं करना चाहता। एक मजदूर अपने बेटा को नहीं चाहता है कि वो सर पर मिट्टी ढोए, वो चाहता है कि इंडस्ट्री में जाके काम करे। इसलिए लोग चले गए गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, जहाँ इंडस्ट्री मिली, तमिलनाडु, बिहार, यूपी के लोग भी। तो ऐसे प्रचारित होता है कि भाई वहाँ इतनी अच्छी व्यवस्था है, वहाँ लाइन नहीं कटती है। पाँच साल के अंदर नरेंद्र भाई ने हर गाँव में 24 घंटे बिजली की व्यवस्था की। हमारे हमारे मध्य प्रदेश में भी अप्लाई किया। देखो, पाँच साल के अंदर हमने हर गाँव में बिजली की व्यवस्था की। तो काम करने से पब्लिक खुद प्रचारित कर देती है, बाद में आप दिखाओ, दिख, दिखता है। यहाँ तो काम नहीं हो रहा है ना।
रामेश्वर जी, जिस तरीके से आपने कहा कि अरविंद केजरीवाल को अभी बहुत कुछ साबित करना बाकी है और नरेंद्र मोदी ने बहुत कुछ साबित कर दिया है, अगर आपकी बात मान भी लें तो कि नरेंद्र मोदी की दावेदारी में कहीं से भी कमी नहीं आई है प्रधानमंत्री पद की, तो बिहार की जो के जो, के जो हालात हैं, बिहार की जो राजनीति है, वहाँ पर किस तरीके से आपको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को ज्यादा से ज्यादा संख्या में सीटें मिलेंगी, उसके पीछे क्या गणित है?
ये बात तय है कि कांग्रेस के खिलाफ मैसेज है। अब कांग्रेस क्या कर रही है? हमें तो हर जगह रीजनल से लड़ते ही है, वो तो लड़ना ही पड़ेगा जब राष्ट्रीय पार्टी बनेगी तब। तो बिहार में कांग्रेस का समर्थन है जेडीयू को, विधायकों का सरकार चल रही है। कांग्रेस की साठगांठ लालू से भी चल रही है बात, रामविलास जी से भी चल रही है गठबंधन। मैंने अब कांग्रेस को लग रहा है कि ऐसी ऐसी पार्टियों को पकड़ के यही उनके सहारा है। तो सच्चाई है कि जहाँ हमारे विरोधी हैं, रीजनल हैं, हाँ, कांग्रेस अपने आप को ये भी सरेंडर कर चुकी है, तो हमें तो उनसे ही लड़ाई हुई। अब गठबंधन में जो भी बने, लेकिन अब हो क्या रहा है, ये संदेश धीरे धीरे इस देश में चला गया कि जो कांग्रेस ने पाप किया, जिस तरह महँगाई, भ्रष्टाचार, ये कोई कहने की चीज नहीं, जिस तरह की चीजें हुई, असुरक्षा, जिस तरह लूट का पैसा ब्लैक मनी के रूप में बाहर गया, अब देश को उम्मीद है नरेंद्र मोदी से। तो आप कांग्रेस का साथ जो जाएगा, मैं कहता हूं ये डूबती हुई नैया है और जो जाएगा उस पर डूबेगा। मायावती और मुलायम में
आपको नीतीश जी ने छोड़ दिया तो क्या आपको नुकसान नहीं होगा?
मुझे नहीं नुकसान होगा, मुझे तो फायदा हो गया ना, वो तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हो गया।
तो आपको लगता है कि अब नीतीश कुमार बहुत अफसोस कर रहे होंगे?
नीतीश कुमार अफसोस ही नहीं कर रहे हैं, आप पूछ लेना, डॉक्टर से दवा भी लेना पड़ रहा है हमें, हम भी टच में हैं, हमने भी डॉक्टर से पूछा है, नींद नहीं आती है रात को, आप पता कर लो। मैं तो कभी झूठ सच नहीं बोलता, मैं सच बोलता हूं, उनके लोगों ने ही मुझे बताया। और हो, ये होना भी है, होना भी था, क्योंकि नीतीश जी को नालंदा बचाना मुश्किल पड़ रहा है, क्योंकि वोट कहां था उनके पास।
नीतीश कुमार अगर दवा ले रहे हैं तो मर्ज क्या है इस वक्त उनका?
वो तो वो समझे, क्योंकि उनके पार्टी के लोग उनके विरोध में खड़े हैं, लाइन लगाए हुए हमारे तरफ से टिकट लेने के लिए। उनको मालूम है कि कहीं लोकसभा के साथ बिहार सभा की विधानसभा की भी चुनाव नहीं हो जाए, परेशानी तो है। आप देख रहे हो कांग्रेस उनके साथ जाने तैयार नहीं है, है? रामविलास जी को ज़्यादा सीटें चाहिए, नहीं मिल रही है तो ताना बाना बुन रहे, कोई उनके साथ जाने तैयार नहीं है। क्यों? डूबती हुई नाव पर कोई नहीं चढ़ता।
लालू यादव जी के बारे में क्या कहेंगे?
लालू जी जो बिहार में किए वो जनता एक्सेप्ट नहीं कर रही है और जात पात और मजहब की राजनीति से जनता उब चुकी है। उसका परिणाम आपने देखा। अब हमारे मुस्लिम कैंडिडेट राजस्थान में जीत रहे हैं और कांग्रेस के एक भी नहीं आए, तो इसका क्या परिणाम? संकेत ये है कि भाई आप डेवलपमेंट करो, डेवलपमेंट करोगे तो दलितों का भी विकास होगा, मुस्लिमों का भी होगा, ब्राह्मणों का भी। क्या ब्राह्मण भी गरीब नहीं है क्या? हमारे यहाँ खाना बनाते हैं, मध्य मिथिला के ब्राह्मणों गरीब नहीं है क्या? गरीब की कोई जात होती है क्या? जिस तरह से आतंकवादी अपराधियों का कोई मजहब जात नहीं होता, उसे गरीबों का भी नहीं होता। ये गरीबी है और सबको लगता है कि अगर हमारा बच्चा जाके गुजरात या महाराष्ट्र में कमा सकता है तो हमारे यहाँ इंडस्ट्री लगे, तो नरेंद्र मोदी से उम्मीद इस बात की है, ये व्यक्ति आएगा तो इंडस्ट्री लगाएगा तो हमें काम करने का मौका मिलेगा। साहब मेरे यहाँ एक डालमिया नगर फैक्ट्री थी, इतना खुशहाल था, खुशहाली थी इलाके में, आज लोग याद करते हैं, उनको लग रहा है कि हमारी इंडस्ट्री जीवित हो जाए, वही आलू के चिप्स हम बनाने लगे, गाँव के लोग बनाने लगे, तब हम विदेशों में भेज सकते हैं। छोटी छोटी बातें, तो लोगों को ये उम्मीद जगी है। तो मुझे लगता है कि लोग डेवलपमेंट चाहते हैं और इसीलिए अब लालू जी हों, रामविलास जी, सब मिल भी जाएं, हाँ, तो ये सब अब इनका चैप्टर क्लोज है, ये क्लोज चैप्टर है। आपने बोला ना युवा नए, तो एक युवाओं के आइकन तो नरेंद्र मोदी हैं राष्ट्रीय लेवल।
रामविलास पासवान को, लालू यादव को, यहाँ तक कि नीतीश कुमार को भी आप एक क्लोज्ड चैप्टर मान रहे हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात करूँगी, वहाँ से भी जुड़े रहते हैं आप। उत्तर प्रदेश में मायावती की रैली हुई और आपने कहा कि जाति और धर्म की राजनीति से लोग बिहार में कम से कम बाज आने लगे हैं, ऐसा आपको लगता है। यूपी की स्थिति बिल्कुल ही अलग है और मायावती की जो रैली हुई है उसमें भी लाखों की संख्या में नरेंद्र मोदी से बड़ी रैली उन्होंने की है और लाखों की संख्या में उसमें भीड़ दिखाई पड़ रही है। तो उत्तर प्रदेश में जो उनका वर्चस्व है, समाजवादी पार्टी का वर्चस्व है, उन उसको कैसे तोड़ेंगे आप?
जिस ग्राउंड में उन्होंने रैली किया, हम गए थे उस ग्राउंड के लिए, उसकी संख्या मात्र चार से पाँच लाख है। जीते आकलन हम भी लिए गए थे। हमारे लिए ग्राउंड छोटा पड़ गया तो बगल में हमको एक मैदान लेना पड़ा सत्तर एकड़ का। अभी तक हमारी जो रैलियां हुई है ओरिजिनल हुई है, कोई दस चौदह विधान लोकसभा की, कोई छः की, कोई चार की, अभी अस्सी की तो होनी बाकी है, वो तो दो मार्च को है, तब आप देखिएगा। वो ग्राउंड हमारे लिए छोटी पड़ गई है। उतना रैलियां यूपी बिहार में रैलियों में लोग आते हैं। मायावती जी का एक अपील है दलित हो गया होगा, ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
चलिए चलिए मान लेती हूँ कि रैलियों से भी यकीन नहीं हो रहा है, क्योंकि केजरीवाल की रैली में भी लोग सुनने आ रहे हैं, नरेंद्र मोदी की रैली भी सफल हो रही है, समाजवादी पार्टी की रैली में भी बहुत भीड़ हो रही है, मायावती में भी रैली में, और कांग्रेस ये भी नहीं मान रही है कि राहुल गांधी की रैली में भीड़ नहीं हो रही, हमने सब मान लिया।
हाँ रैली में आते हैं, चलो आगे इससे बढ़ते हैं, रैली से आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलिए।
इसके बावजूद उत्तर प्रदेश का जो गणित है उसमें अभी भी मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए रास्ते बहुत आसान नहीं है।
तो राजनीति में कोई कह दे रास्ते आसान है तो मैं नहीं मानता। में रास्ते आसान नहीं, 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 रास्ते अब बता दो, बिल्कुल बिल्कुल।
बीजेपी का आधार जो है वहां दशकों से बहुत कमजोर है, संगठन बहुत कमजोर है।
देखो बीजेपी में ये नहीं कहते संगठन कमजोर है, कहीं ना कहीं, हाँ उत्तर प्रदेश की कहीं ना कहीं हमने गलतियाँ की है, इसीलिए हम दस पर सिमट गए।
मैं उत्तर प्रदेश की बात करें,
कभी साठ एमपी हमारे हुआ करते थे, हैं? लेकिन अभी जो उत्तर प्रदेश में उत्साह है और जिस तरह से मायावती के करप्शन से लोग परेशान थे, उनके शासन से वो अभी भूले नहीं है, तब तक मुलायम सिंह जी का शासन वो देख साल से देख चुके तो आप क्या समझती हैं कि इतने जल्दी राष्ट्रीय पटल पे इनको भूल जाएँगे? ये
आपने स्वयं स्वीकार किया कि भारतीय जनता पार्टी ने गलतियाँ की, वो गलतियों को कैसे इतनी जल्दी दुरुस्त कर लिया आपने, क्या उसको दुरुस्त कैसे किया?
हाँ मैं बता रहा हूँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बता रहा हूँ। अब सुन अब सुन लो इन गलतियों को हमने दो तरह से दुरुस्त किया। एक तो हमें जो नीचे जाने की परंपरा छूट गई थी लोगों की, हमने बूथ स्तर तक जो समितियों को भी ठीक किया, पिछले छः महीना से ही कर रहे हैं। दूसरा, नरेंद्र भाई के आने से एक उत्साह बना। तीसरा फैक्टर जो काम कर रहा है वहाँ, आपने देखा कि मुलायम को हटाना है तो मायावती को पूरी मेजोरिटी दो, लेकिन अब लोगों को लग गया कि भैया केंद्र में तो कांग्रेस को हटाना है, ये दोनों तो कांग्रेस के ही साथ थे, तो अभी तो भाजपा की बारी है।
जी।
तो यादव समाज के भी लड़के जो उनके खास वोट बैंक हुआ करते थे, मुस्लिम समाज के यंग लड़के भाजपा में जुड़ने की एक जो प्रक्रिया चालू हुई है, हजारों की संख्या में जुड़ रहे हैं, तो उससे हमें भी भरोसा हुआ कि लोग चाहते हैं विकास हो और केंद्र में कांग्रेस के खिलाफ माहौल हो तो उसका सफाया हो। इसीलिए लोकसभा में लोग अपना वोट बर्बाद यूपी में भी करने नहीं जा रहे हैं। और मैं आपको आज कह देता हूं, तीनों पार्टियां सिंगल डिजिट में रहेंगी यूपी में, आप देखिएगा।
चलिए मैं बीजेपी के एक इंटरनल सर्वे की ही बात करूंगी, शायद अभी गुप्त है सर्वे, हो सकता है आप तक भी ना आया हो।
अब कहो मैं कांग्रेस की सर्वे की बात कर रहा हूं, भी गुप्त है अभी।
20 प्रतिशत वोट जो है लखनऊ में आम आदमी पार्टी को मिलने जा रहा है। अगर 20 प्रतिशत वोट जो है अगर आम आदमी पार्टी को मिल जाए या शहरी सीटों पर अगर वो अपने कैंडिडेट उतार लें और वो कुछ वोट आपके काट दें तो कितना नुकसान हो जाएगा आपको?
आपने दिल्ली में भी देखा, आपने बहुत अच्छा किया मुझे पूछ दिया। कल एक बहस हो रही थी और आ गया बात उसी पे, सेकुलरिज्म नॉन सेकुलरिज्म पे। हुआ कि भाई अब कांग्रेस कहां सेकुलर रही। एक मौलाना जी भी बैठे थे, बोले कि हमारे सारे वोट तो चले गए केजरीवाल को, इसी को मिलेंगे, और केजरीवाल को हमारे वोट मिलेंगे तो स्वाभाविक है कि हमारे खिलाफ नरेंद्र मोदी के वोट बढ़ेंगे। तो ये जो आतंकवाद पर बाकी पर नहीं बोलते हैं, सबको एक ही वोट की चिंता है, तो वो 20 परसेंट तो जाएगा ही। किसका वोट जा रहा है? कांग्रेस का ही जा रहा है ना, बाकियों का जा रहा है। हमारा वोट कहां से जाएगा पहले ये समझो। जब जो लोग तय बिल्कुल
कांग्रेस के साथ बसपा है, कांग्रेस के साथ समाजवादी पार्टी है, आप अकेले हैं। अगर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ती है तो जैसा कि अरविंद केजरीवाल ने भी साफ किया है कि सीधे टक्कर भारतीय जनता पार्टी से होगी, तो वोटों का नुकसान तो आपको होगा।
देखो सीधे बिल्कुल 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 ठीक है।
वो तो उनके साथ पहले भी केंद्र में अलायंस में है। जी।
मायावती जी कह दें कि हमारी टक्कर भाजपा के साथ ही होगी, कह सकती हैं, ठीक है ना, सब यही कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो वहां पर तो उनसे हमारी टक्कर होगी, ये किसी से तो होगी ना। दिल्ली में भी कांग्रेस समाप्त होगी तो केजरीवाल से होगी। अब इसको आप राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में देखने लगे, मेंबर बनना क्या है, जो मेंबर इनके बन रहे हैं, आज तो रिपोर्ट आ गई, कोई भी ऑनलाइन मेंबर बन रहा है या कल इनको क्रिटिसाइज करना शुरू कर दे रहा है। लोगों को रिजल्ट चाहिए, इसीलिए टाउन में थोड़े थोड़े जो दो, देखो दो तरह के लोग हैं, एक तो जिनको पॉलिटिकल स्पेस चाहिए कहीं नहीं मिला, जिनको पॉलिटिक्स करने की लालसा थी तो एक प्लेटफॉर्म मिल गया। इसका ये मतलब नहीं आता कि उससे सारे गाँव में या सब जगह जाके अचानक आप चुनाव जीत जाओगे। एक सिस्टम है।
अचानक चुनाव जीतने की बात आप कर रहे हैं। मैंने दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले आपके ढेर सारे वक्तव्य सुने हैं। आपने कहा था कि आम आदमी पार्टी या बीजेपी की भी राय थी कि आम आदमी पार्टी को इतनी सीटें नहीं मिलने जा रही हैं, ये कहाँ का सर्वे है, ये कौन मीडिया दिखा रहा है, ये चर्चा होती थी। हमें भी ठीक से यकीन नहीं होता था कि क्या वाकई आम आदमी पार्टी को इतनी सीटें मिलेंगी। वही हाल अगर फिर से हो गया लोकसभा चुनाव में, इतनी सीटें जितनी दिल्ली में मिली हैं, इतनी ही सीटें और उनको भी मिल जाएं तो क्या क्या राजनीतिक गणित बैठेगा बीजेपी का?
हमारा गैस अगर 40 था, हमारा 32 आया, तो आप मीडिया का भी तो गैस था, वो भी तो हमको 45 या 40 दे रहे थे। अगर इतने लोग फेल हो सकते हैं, मेरा एक गणित गलत हुआ, ये तो जनता कर देती है। देश में इसलिए नहीं हो सकता। ये साफ संदेश चला गया कि कांग्रेस ने मोहरा यूज किया और हर जगह कर रही है कि बीजेपी को रोकने के लिए। ये अच्छा, ये भी ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हमारे लिए हो गया, इनका भी भंडा फूट गया, ये सच्चाई भी यही है। तो इसीलिए आप जो आम पूरे देश में देख रहे हो, ये नहीं होने जा रहा है। और आपने देखा भी, मुंबई का सर्वे हुआ तो क्या छह हम जीत रहे हैं, ये तो नहीं जीत रहे हैं, एक जीत रहे हैं, आप जिता रहे हो। दिल्ली में ही जीताया ना आपने, दिल्ली में जिताया, एनसीआर में भी, इवन हरियाणा में जो भी सर्वे की आप बात करो, चलो उसी पर मान लो, सही भी मान लें, तो फरीदाबाद और गुड़गांव में इनका इतना जलसा चला, गए थे इनके एक नेता, लेकिन क्या हुआ जीत। तो इसीलिए जनता समझ रही है। अभी जहां तक जब देश का सवाल आएगा तो जनता बीजेपी के साथ है। आज आपको
आप कह रहे हैं जनता बीजेपी के साथ है। मेरी कांग्रेस के बड़े नेताओं से भी बात होती रहती है। कांग्रेस इस वक्त बहुत रिलैक्स है क्योंकि उनको लग रहा है कि केजरीवाल को प्रोजेक्ट करके उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का रास्ता रोक दिया है, नरेंद्र मोदी का रास्ता रोक।
आपने सवाल बहुत अच्छा किया, मैं चाहता था कि आप पूछो। देखो, कांग्रेस ये मान चुकी है, समाप्त हो चुके हैं, और वो स्पेस वो केजरीवाल को देंगी, कहीं किसी पार्टी को देंगी।
उनके साथ वो दिल्ली में अलायंस में है, उनको अलायंस में कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं, वो स्पेस कभी इनको देंगे, जहां लालू जी को मजबूत उनको देना चाहेंगे। होगा क्या अंत में? कांग्रेस समाप्त हो जाएगी और ये स्पेस जो रीजनल पार्टी है ना, यहाँ एक ले लिए, ये वो कांग्रेस का स्पेस सारे ए ले लेंगे और भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई अब इन लोगों से होगी, कांग्रेस नहीं लड़ेगी।
वो 128 साल पुरानी पार्टी है, वो इतनी जल्दी समाप्त हो जाएंगे।
तो खुद ही खुद ही तो समाप्त कर रहे हैं ना, आप भी तो बोल रहे हो ना कि कांग्रेस ने सहारा लिया इन लोगों।
आपका रास्ता रोका, उन्होंने सियासी चाल चली।
हमारा रास्ता रोकने के लिए उन्होंने अरविंद केजरीवाल को बुलाया। क्या सोचा उन्होंने कि हमारा जो नाराज वोट है ये काट लेंगे तो हम फिर पावर में आ जाएंगे। जनता बहुत समझदार है।
किन्हीं कारणों से फर्ज करिए कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बन पाते हैं, तो मुझे लगता है कि अगर 2000 अगर इस बार वो नहीं बन पाए तो 2019 के लिए भी रास्ते बहुत आसान नहीं होंगे।
कांग्रेस तो हिम्मत भी नहीं कर रही है कि हम प्रधानमंत्री की घोषणा करें, क्योंकि देखो पब्लिक मूड कांग्रेस को और पार्टियों को पता रहता है। हमारे पार्टी को भी पब्लिक मूड पता था, कार्यकर्ताओं का मूड पता था। पार्टी ने थोड़ा डिले भी किया नरेंद्र मोदी जी के, लेकिन पार्टी लोकतंत्र में जनता के खिलाफ और कार्यकर्ता के खिलाफ कोई पार्टी खड़ा नहीं हो सकती, उन्हीं को जिताना है। तो जनता की आवाज़ पर हमने नरेंद्र मोदी को खड़ा किया है और नरेंद्र मोदी जनता की आवाज़ हैं, तो मैं नहीं अब इससे सहमत हूं कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार अब भाजपा की नहीं बनेगी, तो फिर बनेगी क्या? रीजनल की बनेगी। इसीलिए देश की जनता ये मिली जुली सरकार के पक्ष में नहीं है। और आप कह रही हैं सरकार नहीं बने, मैं तो कह रहा हूं कि हम पूरी सॉलिड मेजोरिटी के साथ आएंगे, तीन साढ़े तीन सौ सीट से ज्यादा जीत करके आएंगे, हमें इसमें कोई डाउट नहीं है। इसीलिए
अभी तीन महीने बाकी हैं और मुझे लगता है जिस तरीके से पल पल देश की राजनीति बदल रही है और जल्दी जल्दी आंदोलन हो रहे हैं, आंदोलनों के नतीजे लोगों के सामने आ रहे हैं, उससे ऐसा लगता है कि अभी तीन महीने का वक्त है और इसमें बहुत सारे सियासी दांव पेच अभी बाकी है। रामेश्वर जी, आपने साधना न्यूज पर हमसे समय दिया, हमसे बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।